Hello friends, welcome back to my channel J S S C वाला। दोस्तों, बहुत सारा लोग कमेंट में आ रहा चीज़ और नेताओं के जो मन में जो बात चल रहा है दोस्तों, उस पर हम लोग बात करने वाले हैं और क्या है इसमें सच्चाई, ठीक है। बहुत ऑथेंटिक हम लोग बात करेंगे दोस्तों, और आपको ये बात सुनने के बाद आपको भी ऐसा महसूस होगा कि वाकई में हम गलत नहीं बोल रहे, सही बात बोल रहे हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, कुछ लोग का कहना है और फिर नेता लोगों का इनडायरेक्ट रूप से कहना यही है कि जिनका पेपर जैसे जैसे सीजीएल का ख़राब हुआ वही लोग एग्जाम को रद्द करवाने के लिए चाह रहे हैं, ठीक है। जैसा इन्होंने बोल रहा और इन्होंने ये भी चाहता है, बोलता है कि कोई एग्जाम ऐसा भी हो जिसमें पेपर कैंसिल कराना चाहता हो, हर कोई चाहता है पेपर कैंसिल कराने के लिए जो जिसका एग्जाम खराब जाता है। तो जनाब मैं बोल देना चाहता हूँ, ऐसा कोई बात नहीं है। इस एग्ज़ाम के लिए खास करके ऐसा कोई लड़का ऐसा नहीं है, वैसा रहता है ना तो सारा टीचर सारे स्टूडेंट इस तरह का नहीं आता रोड पे और पेपर को रद्द करवाने की मांग नहीं करता, क्योंकि इतना ज़्यादा इतना धांधली हुआ इस पेपर इस एग्ज़ाम में। आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों, 75% प्लस मार्क्स लाने वाले पेपर टू और पेपर थ्री मिलाने के बावजूद, ठीक है, लाने वाले लोग भी छात्र अभी कन्फिडेंट कंफर्म नहीं इसका रिजल्ट होगा। बी जी बिल्कुल सही बता बता रहे हैं और कंफर्म होना भी नहीं चाहिए, ठीक है। इसीलिए इन लोग भी लगभग मेरे कंटेक्ट में दस बारह स्टूडेंट ऐसे लोग हैं, अच्छा खासा स्कोर किए हैं दोस्तों, मेरिट के दम पे बता रहे हैं, ठीक है। तीस सितंबर को RANCHI पहुँच रहे हैं उन लोग, तीस सितंबर को RANCHI उन लोग पहुँच रहे हैं, इतना नंबर लाने के बावजूद भी दोस्तों ये चीज़ याद रखिएगा, इस पेपर को देखने के बाद यदि आपको लग रहा है सेवेंटी फाइव परसेंट प्लस नंबर ला रहा तो क्या लगता है आपको? नहीं लगता है एसओ इसको अच्छा पोस्ट एसओ मिल जाता, एकदम गारंटी के साथ बोलते दोस्तों, फेयर एग्जाम हो जाता ना, इसको एसओ एसओ कोई नहीं रोकता इसको। एसओ जैसा पेपर आया वो था फेयर तरीका से हो जाता है ना, seventy five percent plus seventy four, seventy three, seventy eight, seventy six, इन लोग को एसओ से कोई नहीं रोक पाता, सच बता रहे। लेकिन दोस्तों जिस पड़ाव पे हम लोग खड़े हैं ना, ये कंफर्म मान लीजिए एसओ क्या जो नीचे का लेवल तीन का जो जॉब है शायद वो भी नहीं मिलने वाला है। जी हाँ, ये बात हकीकत है, ठीक है, ये भी नहीं मिलने वाला है। जो नीचे तीन लेवल का एग्जाम था, पचहत्तर परसेंट जो पेपर जैसे सीजीएल में आया हुआ इतना टफ पेपर के बावजूद, जो कि कटअप साठ पैंसठ के बीच में जाने का संभावना है, ठीक है, उसके बावजूद भी पचहत्तर परसेंट नंबर लाया है, उसके बाद भी इनको पता है रिजल्ट नहीं होगा इनका। यार हमें भी लगता है रिजल्ट इन लोगों का नहीं होने वाला है, ठीक है। इसलिए दोस्तों आपको ये छोटा सा एग्जाम्पल बता रहे हैं, बहुत सारे लोग अपने आप में उड़ रहे हैं कि जिनका पेपर ख़राब है वही रद्द कराना चाह रहा है, तो वैसे बंदे या तो पैसा दिए होंगे या तो उसको सर्टिफिकेट फंसा होगा, ठीक है। और वैसे लोग हमें लगता है मेरिट के दम पे तो बीस परसेंट भी नंबर नहीं ला पाएगा, सच बता रहे हैं। लेकिन ऐसे ऐसे लोग का सिलेक्शन होने जा रहा है दोस्तों, यदि एग्जाम रद्द नहीं होता है तो ये मान लीजिए ऐसे लोग का सिलेक्शन होने जा रहा है जो पूरा सिलेबस जिसको पता नहीं है, बताए सामने से पूछ देगा ना कि बताए जैसे सीजन में क्या सिलेबस था, paper one, paper two, paper three में, तो चैलेंज के साथ बोलते उन्हें बता पाएगा, उसका सिलेक्शन हो जाएगा, एएसओ बन जाएगा। ऐसा धांधली हुआ है झारखंड सचिवालय परीक्षा में दोस्तों। इसलिए आपको थोड़ा सा सोच समझ के काम करना है और तीस सितंबर तक हो सके तो पहुँचिए और सरकार को दिखाइए कि भैया हम लोग किसी के एजेंट नहीं है, ना ही हम लोग एग्जाम खराब गया है, क्योंकि ये रवैये को सुधारना बहुत ज़रूरी है। और ये हद ही पार कर दिया है, जैसे सीजीएल एग्जाम में पूरा हद को पार कर दिया इन लोग, ठीक है। जितना लूटना लूट लो, उस तरह का सिचुएशन चला है दोस्तों, सच बता रहे हैं आपको। आप हमको अब क्या बोले, मतलब आप समझते नहीं इस बात को।
देखिए उन लोग तो उल्टा पुल्टा कमेंट तो करेगा ही करेगा, जो पैसा दे दिया भाई वो तो चाह ही रहा है कि एग्जाम रद्द ना हो, क्योंकि उसका तो नब्बे परसेंट नंबर आ रहा होगा भाई, जिसको क्वेश्चन मिल जाएगा तो उसको तो नंबर तो नब्बे नब्बे परसेंट आ ही जाएगा, है नब्बे परसेंट आ जाएगा। उसके बाद तो चैलेंज नहीं कर सकते भाई कोर्ट में कहीं भी, कहाँ से चैलेंज कीजिएगा। नंबर हो सकता है लड़का टैलेंटेड होगा, नब्बे परसेंट ला सकता है, लेकिन कितना भी टैलेंट है इतना हो ही नहीं सकता, इतना टैलेंटेड है इतना हमको पता है, ठीक है, इतना हमको पता है नब्बे परसेंट नंबर ला ही नहीं सकता भाई, कोई भी नहीं ला सकता है। एक सिंगल स्टूडेंट का बात बता रहे हो, कोई नहीं ला सकता है। लेकिन जिस तरह पेपर बटा है, जिस तरह जहाँ जहाँ धांधली हुआ है, आराम से नब्बे परसेंट पचासी परसेंट हो सके अस्सी पचासी परसेंट वाले ही का सिलेक्शन होने वाला है, देखिएगा आप, ठीक है। इसलिए अभी भी आपको लग रहा होगा कि नहीं यार देखा जाएगा जो होगा, लेकिन भैया बहुत बहुत गंदा तरीका से इसमें सेटिंग हुआ है, ठीक है, आप सोच भी नहीं सकते हैं। देखे तो पीजीटी वाला क्या कटअप गया था, सो नॉर्मलाइज मतलब और नॉर्मलाइज का नंबर बता के भाई पीजीटी बता दिया गया था, ठीक है, कितना नंबर पे। अब कुछ लोग चमचे टाइप के जो लोग होते हैं, बेवकूफ़ टाइप के, अनपढ़ टाइप के लोग, जो हराम का खाना चाहता है, ऐसे टाइप के लड़का लोग क्या बोलेगा, नॉर्मलाइज में नंबर उतना आता है। अरे भैया नॉर्मलाइज में नंबर आता है, कंपेयर कर देगा रेलवे और एसएससी से, तो उन लोग नॉर्मलाइज नंबर दिखाता है ना भैया, तो उन लोग रॉ मार्क्स भी दिखाता है, ठीक है। देखिएगा आप एग्जाम अगर दिए कहीं दिए होंगे तो रॉ मार्क्स दिखाता है और नॉर्मलाइज मार्क्स भी दिखाता है, दोनों दिखाता है, तब पता चलता है कि हाँ कितना था कितना बढ़ा। लेकिन झारखंड एक ऐसा एकमात्र राज्य है दोस्तों, रॉ मार्क्स का पता ही नहीं रहता है, ठीक है। रॉ मार्क्स पता नहीं है, रॉ मार्क्स आपका शायद, रॉ मार्क्स शायद आपका आपका ए, क्या बोलते हैं, रॉ मार्क्स मान लेते हैं आपका 120 है ना, ठीक है, तो ये नॉर्मलाइज मार्क्स 420 कर देगा इन लोग। ऐसे किया गया दोस्तों, बता रहे हैं ना आपको। आपको जब नॉर्मलाइजेशन का प्रक्रिया नहीं बता रहे हैं तो कम से कम रॉ मार्क्स के साथ रिजल्ट देते तब ना कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी जितना भी एग्जाम हुआ है। लेकिन इन्होंने सिर्फ रॉ मार्क्स ना देख के नॉर्मलाइज मार्क्स दिखाया आपको और इसे आपको रिजल्ट करवा दिया, किसी को भी करवा दिया रिजल्ट। इस तरह का धांधली झारखंड में हो रहा है, मतलब ये समझ जाइए ना, चरम सीमा मतलब पीक पॉइंट पे है धांधली झारखंड में। अब पता नहीं यार इस इस चीज़ को क्यों नहीं दिख रहा है मुख्यमंत्री जी को, हमें नहीं पता चल रहा है, ठीक है यार। इतना अधिकारी लोग का आयु मन बढ़ गया दोस्तों, डर भी नहीं रहा इन लोग, जैसे तैसे करके काम किए जा रहा है और रिजल्ट को दिए जा रहा है। जिनका रिजल्ट हो चुका है उसको बाहर भी कर दिया जा रहा है, ऐसा भी काम हो रहा है यहाँ पे। सोचिए किस तरह कितना बड़ा का खेल चल रहा है। सो इसलिए दोस्तों अभी बता रहे हैं, अभी भी सोच सोच रहिएगा, सोचे होंगे कि जिनका एग्जाम खराब वही सीजीएल को प्रोटेस्ट में जा रहा नहीं दोस्तों, जिसका नंबर अच्छा आया हुआ है, जिनको मेरिट पे एएसओ सीट मिलना चाहिए था, वो लड़का भी कन्फ्यूजन में इसका रिजल्ट होगा कि नहीं होगा, ठीक है। इसी वजह से उन लोग भी तीस तीस सितंबर को RANCHI पहुँच रहा है, पहुँचना भी चाहिए। जितना ज़्यादा पहुँचेगा उतना फ़ायदा होगा आप ही को, वरना देख लीजिएगा इस एग्जाम को कैंसिल नहीं करने वाला है सरकार। इसलिए लार्ज अमाउंट ऑफ स्टूडेंट होना चाहिए वहाँ पे, जितना ज़्यादा हो सके, जितना ज़्यादा हो सके। सब टीचर लोग अभी आपके साथ ही है, बता ही दिया गया है, ठीक है। वहाँ पहुँचिए और पहुँचिएगा तो शायद कुछ हो सकता है, क्योंकि ये मन, ये तानाशाही मनमानी नहीं चलेगा भाई। सब लोग वैसे अधिकारी पैसा खा रहा, नेता मंत्री पैसा खा रहा, आपका क्या मैं, आप, आप खुद सोचिए ना, आप कहाँ हैं, आप क्या हैं आप। अरे सर इतना सालों से मेहनत किए, अब उसी जगह पे पहुँच गए, मेहनत तो किए हैं लेकिन हुआ कुछ नहीं।
ठीक है, तो आप इस बात को समझिएगा। इसलिए अच्छे अच्छे लड़के लोग भी शामिल हो रहे हैं, उसको भरोसा नहीं है, इसलिए नहीं भरोसा है ना, क्योंकि पीजीटी का पीजीटी वाला रिजल्ट में देख चु-, देख चुका है, और भी जितने भी एग्जाम सब में देख चुका है इन लोग कि मामला कुछ गड़बड़ था दोस्तों, इतना परसेंट में कुछ नहीं होने वाला है। जिस तरह का पेपर आया हुआ है आप देखिएगा तो हिल जाइएगा भाई साहब। JSSC का पेपर इस तरह हो ही नहीं सकता है। मानते हैं एक तरफ से हो, हो भी गया तो कटअप कम जाएगा, इसका मतलब साठ परसेंट सत्तर मैक्सिमम, लेकिन नहीं भैया ना ना, आप देखिएगा रिजल्ट जब रद्द नहीं किया तो रिजल्ट देख लीजिए कितना कटअप जाने वाला है, ठीक है। इसलिए ध्यान रखिएगा इस बात को। और बहुत दुर्भाग्य हमारे राज्य का किस तरह का चल रहा है, लेकिन किसी का कोई नेता का मुंह नहीं खुल रहा है। इक्यासी बिरासी विधायक किसी का नहीं मुँह मुँह खुला, वो तो विपक्ष वाले तो चल ठीक है, विपक्ष का तो काम है बोलना, लेकिन बोलना भी चाहिए, विपक्ष तगड़ा रहेगा तभी तो सही से चलेगा सिस्टम, ठीक है। लेकिन वही है, विपक्ष जब बोलने बोलने लगेगा तो बोलेगा ये छात्रों को ये करने लगा वो करने लगा, बहुत तरह की बात आने लगता है, ठीक है। इसलिए ये कोई नेताओं का आंदोलन नहीं है, छात्रों का अपना ही आंदोलन है। तो जितना आप सफल कर पाइएगा कीजिए, वरना इस बार नहीं सुधार पाइएगा ना सिस्टम को, तो आने वाले समय भूल जाइए कि सिस्टम सुधरने वाला है। सारा सीट एग्जाम क्या बोलते हैं, सब पैसा पे सब खेल चलेगा। पैसा है तो बैठिएगा एग्जाम में, नहीं तो मत बैठिएगा आगे। इसलिए सुधारना बहुत ज़रूरी है। और ऐसे आप देख रहे थे एक, एक क्या बोलते हैं, एक पेज वायरल हो रहा था बिहार बी एस एस सी के सेक्रेटरी को जूता चप्पल से मारा गया था, वो पुराना शायद न्यूज़ था शायद, आप देखिएगा TELEGRAM में वायरल हो रहा है, ठीक है। इन लोग वही काम करना जरूरी हो गया क्योंकि इन लोग इतना बहक गया है ना पैसा के लालची में, कुछ देख नहीं रहा है इन लोग, सिर्फ पैसा दिख रहा है इन लोगों को सामने, कुछ नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो आप लोग समझिए, सोचिए, और जैसा भी होगा भाई करिए, क्योंकि देखिए दोस्तों हुआ तो बुरा है भाई, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, बुरा तो हुआ ही है, शुरू से सबको पता चल गया बुरा बहुत ज़्यादा हुआ है, ठीक है। लेकिन इन लोग मानने को तैयार नहीं, क्योंकि इन लोगों के पास माल पानी बड़ा बड़ा अमाउंट में पहुंच चुका है, ठीक है। अब देखते हैं ऊपर वाला ही करे, मदद करे भाई तो अच्छी बात है, आप लोग भी कीजिए और सपोर्ट कीजिए सभी को। और ऊपर वाला तो होगा ही, सत्य का सत्य क्या बोलते हैं, सत्य का साच तो सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित नहीं। परेशान जरूर आप लोग हो रहे हैं, यदि मेहनत थोड़ा बहुत कर लीजिएगा तो शायद सफलता आपके हाथ लगेगा और फिर से एक बार इसको एग्जाम देने को मौका मिलेगा। और देखिए दोस्तों सचिवालय एग्जाम ऐसा एग्जाम है, CORRUPTION वाले लोग वहाँ जाएंगे तो ये मान के चलिए तीस साल और झारखंड अपना पीछे चला जाएगा, ठीक है। इन लोग पैसा ही खाएगा, वहाँ काम नहीं करेगा, पैसा ही खाएगा इन लोग। फिर दूसरे लोग को अपना सेटिंग करवाएगा, दूसरे एग्जाम में आएगा, फिर अपने लोग को घुसाएगा पैसा लेके, फिर उन लोग ऐसा ही करेगा, तो एक चैन, इन लोग का चैन सर्कल बन जाएगा, फिर मामला गड़बड़ा जाएगा। इसलिए इसको रोकना बहुत ज़रूरी है, ठीक है दोस्तों। बाकी आपकी राय क्या है कमेंट कीजिएगा, हकीकत चीज़ था वो बता दिए, लेकिन इतना याद रखिए कि सेवेंटी फाइव प्लस परसेंट नंबर लाने वाले लड़के लोग भी आपके आंदोलन में शामिल हो रहे हैं, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में।